तो रोजगार का सवाल है तो पहले बिहारियों को ना आप रोजगार दीजिएगा, बिहार के छात्रों को ना खत्म कर दिया गया।
देख रहे हैं कि लिखा हुआ है कि फीस हड़ताल पर बैठे हैं, कितने दिन बैठेंगे?
हाँ AISA के राज्यव्यापी आह्वान पे दो दिवसीय भूख हड़ताल है हमारी।
और अचानक सरकार के दिमाग में क्या आता है कि डोमिसाइल नीति हटाकर वो पूरा इसमें गड़बड़ घोटाला कर दिया।
पूरा का पूरा नई शिक्षा नीति के माध्यम से भारत सरकार शिक्षा को प्राइवेट कर रही है और स्कूल और कॉलेज सबको प्राइवेट करके उसके बाद लंबी फीस वसूलने की तैयार है।
लंबी फीस बताइए हमेशा।
तो हम तो सबसे पहले मांग करते हैं कि बिहार में जो शिक्षक बहाली में डोमिसाइल नीति को वापस लागू किया जाए और हम शिक्षक अभ्यर्थी के जो, जो बहाली के अभ्यर्थी हम उनके साथ हैं। हम लोग
डोमिसाइल नीति को हटाना बिहार के युवाओं के साथ नाइंसाफ़ी है। तो पढ़ाने के लिए बिहार की जो मिट्टी है, यहाँ के जो लोग हैं, यहाँ की बोली भाषा से भी लोगों को परिचित होना ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। तो ठीक है, पहले आप बहाली लीजिए, अगर सीटें खाली रह जा रही हैं तो आप उसके लिए कोई वैकल्पिक व्यवस्था कर लीजिए, आप बाहर के लोगों को बुला लीजिए।
नमस्कार, मैं हूँ अनुकुल तिवारी और आप live cities देख रहे हैं। देखिए, Patna University में छात्र फिर से भूख हड़ताल पर बैठ गए हैं। मांग बस यही है कि शिक्षक अभ्यर्थियों के साथ जो अन्याय हो रहा है उसका है और फीस को बढ़ाया गया है। बताइए कि शिक्षक अभ्यर्थी तो बाहर लड़ ही रहे हैं, लाठी फिर खाएं जितने भी अभ्यर्थी हैं, आप भूख हड़ताल दे रहे हैं।
देखिए, बिहार में जो Mahagathbandhan की सरकार चुनाव लड़ रही थी तो बिहार के युवाओं ने रोजगार के सवाल पे Mahagathbandhan को वोट किया था। हमारे माननीय राजकुमार जी है बिहार के और चचा जी है, जिन्होंने बोले थे जो 10 लाख रोजगार देंगे।
हम्म हम्म
आज बिहार में कई सालों के संघर्ष के बाद शिक्षा बहाली आया, इसमें भी डोमिसाइल नीति हटा दिया।
हम्म तो आप चाहते हैं ना कि बस बिहार को पहले पूछा जाए?
हाँ, बिहार को प्राथमिकता दिया जाए। अगर आपको अपना दरवाज़ा खोलना ही है सबके लिए तो आप 10 परसेंट जिस तरह से अदर स्टेट दिया है तो दूसरे राज्यों को 10 परसेंट आप सीट दे सकते हैं।
बहुत लोग डिमांड कर रहे हैं कि इस बार तो करिए, अगली बार से नब्बे और दस का रेशियो बनाइए।
बाकी हाँ, इस बार तो पूरी तरह से होनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थी बिहार के ही हैं। तो रोजगार का सवाल है तो पहले बिहारियों को ना आप रोजगार दीजिएगा, बिहार के छात्रों को ना।
देख रहे हैं कि लिखा हुआ है कि फीस जो बढ़ाया गया है,
देखिए, एफ वाई पी जो लागू हुआ गया है भाजपा सरकार के द्वारा, ये सरकार की एक माइंडलिटी बन गई है जो कैंपस से जो गरीब किसान मजदूर के बच्चे दूर दराज से आते हैं पढ़ने के लिए, उसको शिक्षा से वंचित किया जाए। एफ वाई पी ला करके ये शिक्षा का स्ट्रक्चर को ख़त्म कर दिया गया।
तो भूख हड़ताल पर बैठे हैं, कितने दिन बैठेंगे?
हाँ, AISA के राज्यव्यापी आह्वान पे दो दिवसीय भूख हड़ताल है। हमारी वार्ता हो रही है सरकार से भी, सरकार भी इसमें न्यू एजुकेशन में पॉलिसी में बोल रही है तो हम इस पे रोक लगाएंगे। हम सरकार से भी मांग करते हैं और राज्यपाल केंद्र सरकार से भी मांग करते हैं न्यू एजुकेशन पॉलिसी एफ वाई पी वापस लिया जाए।
चलिए, बाहर अभ्यर्थी पिटा रहे हैं और यहाँ पे जो कॉलेज आना चाहते हैं वो अब नहीं आ पा रहे हैं।
बिल्कुल, और देखिए छात्रों नौजवानों पर कई तरह से हमले बढ़ रहे हैं। एक तरफ जहां रोजगार का इतना व्यापक संकट है और बिहार में शिक्षक बहाली ने एक उम्मीद जगाया कि तीन साढ़े तीन लाख अभ्यर्थियों को नौकरी मिलेगी, और अचानक सरकार के दिमाग में क्या आता है कि डोमिसाइल नीति हटाकर वो पूरा इसमें गड़बड़ घोटाला कर दिया। तो हम तो सबसे पहले मांग करते हैं कि बिहार में जो शिक्षक बहाली में डोमिसाइल नीति को वापस से लागू किया जाए और हम शिक्षक अभ्यर्थी के जो, जो बहाली के अभ्यर्थी हम उनके साथ हैं। हम लोगों ने भी इस
अच्छा, इस बयान पे क्या बोलेंगे कि शिक्षा मंत्री जो है वो कहते हैं कि मैथ्स के जो टीचर हैं वो बिहार में मिलते नहीं, तो नहीं मिलते हैं,
नहीं नहीं, वो बहुत ये ये गड़बड़ लाइन है। अब आइए ना कैंपस, आपको एक से एक लड़के मिलेंगे।
लड़के ही मिल जाएंगे, शिक्षक को तो छोड़ा।
हाँ, शिक्षक मतलब मिल जाएंगे आपको। ये पटना विश्वविद्यालय दुनिया भर के लोग हैं जो नेट जे आर एफ करके लोग चपरासी का फॉर्म भर रहे हैं।
आपके हिसाब से मैथ वाले हैं ना बिहार में?
बिल्कुल, मैं खुद मैथ से हूँ, मेरा मास्टर्स है। तो मैं
हाँ, तो शिक्षा मंत्री अगर कहेंगे कि मैथ पढ़ाओ, आपका नाम क्या हुआ, तो पढ़ा देंगे ना आप?
क्या बात कर रहे हैं, विकास नाम हुआ, वो बात करें आकर। बिल्कुल हम लोग पढ़े लिखे हैं, उसमें तब पढ़ते लिखते हम लोग छात्र राजनीति कर रहे हैं। ये एक बात है। दूसरी बात जो मुख्य बात है जिसको लेकर भूख हड़ताल है, केंद्र सरकार के द्वारा पूरे देश भर में नई शिक्षा नीति लागू किया गया, जिसमें बिहार के जो राज्यपाल आते हैं और बिहार में ज़बरदस्ती नई शिक्षा नीति थोप दे रहे हैं। अब समझिए कि बिहार के विश्वविद्यालयों में तीन साल का स्नातक छः साल में शुरू हो रहा है, पूरा हो रहा है, तो चार साल का स्नातक कितने साल में पूरा होगा, वो राज्यपाल बताएं बिहार के छात्रों को। दूसरा जो सबसे बड़ा इसका खतरा है फीस वृद्धि। जहां पहले पाँच से छः हज़ार में बच्चे स्नातक करके निकल जाते थे, अब वो न्यूनतम फीस वृद्धि बाईस हज़ार पाँच सौ है।
जी जी, कहाँ से देंगे? किसान के बेटे बहुत पहुंचते हैं पटना यूनिवर्सिटी में।
सवाल यही है, वही जो गरीब पिछड़े दलित वंचित तबके के छात्र है वो कैंपस में आना बंद कर।
चलिए, आपको देना पड़े तो कहाँ से देंगे?
वही एक सरकार लाई है जो लोन ले और दे, मतलब कि पैसा सरकार से लीजिए लोन के रूप में और उसको चुकाइए।
हाँ,
मतलब फ्री एजुकेशन, वेलफेयर एजुकेशन नहीं है यहाँ।
हम्म,
अपने से पढ़िए, उसमें भी कर्जा लेके पढ़िए।
उसमें भी कर्जा लेकर,
जबकि पब्लिक वेलफेयर स्टेट में पूरा का पूरा फ्री एजुकेशन, गवर्नमेंट एजुकेशन होना चाहिए, जो जो कि पूरा का पूरा मसला प्राइवेटाइजेशन का है।
हम्म हम्म, जी,
पूरा का पूरा नई शिक्षा नीति के माध्यम से भारत सरकार शिक्षा को प्राइवेट कर रही है और स्कूल और कॉलेज सबको प्राइवेट करके उसके बाद लंबी फीस वसूलने की तैयार हैं।
लंबी फीस बताइए, हमेशा आवाज उठाते हैं अभ्यर्थियों के लिए, शिक्षक अभ्यर्थी फिर से भर दम कहा जाए अगर तो लाठी खाएं, हक मांगने निकले थे।
देखिए, शिक्षक बहाली की जो पूरी की पूरी प्रक्रिया है, इसको पूरा मैराथन बहाली बना दिया गया है।
हम्म
वो लगातार इंतजार कर रहे हैं कि अब मेरी बहाली आएगी, तब मेरी बहाली आएगी, लेकिन सरकार बीच में कोई ना कोई अड़चन लेकर के चली आ रही है।
हम्म हम्म
सरकार क्या सोच रही है ये समझ में नहीं आ रहा है। डोमिसाइल नीति को हटाना बिहार के युवाओं के साथ नाइंसाफ़ी है, क्योंकि अन्य राज्य लागू किए हुए हैं और बिहार में पढ़ाना है तो पढ़ाने के लिए बिहार की जो मिट्टी है, यहाँ के जो लोग हैं, यहाँ की बोली भाषा से भी लोगों को परिचित होना ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है।
हम्म हम्म
और बिहार में पहले से इतनी बेरोजगारी है तो आप इस
मतलब यहाँ का हो ही नहीं रहा है, दूर दूसरे को बुला रहे हैं।
एग्जैक्टली, और आप डोमिसाइल नीति हटा दे रहे हैं।
हाँ,
अगर आपकी ये तर्क है कि सीटें खाली रह जा रही हैं तो ठीक है, पहले आप बहाली लीजिए।
हम्म
अगर सीटें खाली रह जा रही हैं तो आप उसके लिए कोई वैकल्पिक व्यवस्था कर लीजिए, आप बाहर के लोगों को बुला लीजिए, लेकिन पूरे प्रक्रिया को खोल देना डोमिसाइल नीति हटाकर, ये कहीं से जायज नहीं है।
जी, और फीस बढ़ाया गया है, किसान के बेटे पढ़ेंगे कैसे?
देखिए, ये तो सोची समझी रणनीति है, साजिश है कि, कि देश में जो केंद्र की सरकार है, वो केंद्र की सरकार जहां उनकी हुकूमत है, जिस राज्य में उनकी सरकार है, तो राज्य सरकार के माध्यम से फीस वृद्धि और विश्वविद्यालयों का निजीकरण और नई शिक्षा नीति लागू कर रहे हैं। जहां उनकी सरकार नहीं है, वो विश्वविद्यालयों में राज्यपाल के माध्यम से हस्तक्षेप कर रहे हैं, वहां नियुक्ति से लेकर के पाठ्य।
मतलब Mahagathbandhan की सरकार से आप नाराज हैं छात्र होने के नाते?
देखिए, सरकार होने के नाते Mahagathbandhan की सरकार को और बेहतर काम करना है, इसमें नो डाउट है, उनको बहुत बेहतर काम करना है।
नाराज हैं कि नहीं है?
मैं कह रहा हूं कि सरकार को बेहतर काम करना है, एक छात्रों में एक नाराजगी है जो डोमिसाइल की लेकर के आई।
हाँ। चलिए, आप छात्र हैं, बताइए कि आपके भी भैया लोग होंगे, शिक्षक अभ्यर्थी होंगे, बिल्कुल होंगे, उनको मैथ्स पढ़ाना नहीं आता है।
मैम नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। बिहार जो है वो एक ज्ञान की भूमि रही है और यहाँ पे जीरो की खोज से लेके आप देख सकते हैं कि ऐसे इतिहास के गर्भ में ऐसे कई सारे विद्वान छिपे हुए हैं और आने वाले भविष्य के ऐसे कई झोली फैलाए ऐसे कई सारे शिक्षक निकल के आएंगे जिन्हें मैथ्स क्या उन्हें हर एक चीज़
हम्म। Mahagathbandhan की सरकार बेरोजगारी दूर कर पाएगी कि नहीं?
बिल्कुल कर पाएगी अगर वो ईमानदारी से काम करे तो बिल्कुल हर।
चलिए आप बताइए, आप नाराज हैं सरकार से कि खुश हैं बहुत?
देखिए, ये जो चार वर्षीय स्नातक कोर्स आया है, इससे हम देखते हैं कि आते के साथ इसमें काफ़ी फीस वृद्धि हुई है, दुगनी तिगुनी फीस हो गई है।
जी। हम्म।
तो इसमें जो आम छात्र हैं, आम शोषित वंचित तबके के, वो आना बंद हो जाएंगे। शायद जैसे हम जैसे फर्स्ट जनरेशन जिसे बोलते हैं, कॉलेज आने वाले, वो शायद लास्ट जनरेशन बन के रह जाएंगे। तो ये फीस वृद्धि तो पहले चार वर्षीय स्नातक कोर्स में।
चलिए आप बताइए, लड़के होने के नाते आप एकदम बताइए कि Mahagathbandhan की जो सरकार है बेरोजगारों को मिटा पाएगी कि नहीं मिटा पाएगी?
बिल्कुल मिटा मिटा पाएगी।
हाँ।
ये रोजगार की बात कर रही है तो हम लोग आशा भी रखते हैं कि बिल्कुल काम कर रहे हैं, बिल्कुल भरोसा है।
आशा रखते भरोसा है? हाँ।
और रही बात ये जो जिस तरीके से हम लोग का भूख हड़ताल चल रहा है दो दिवसीय, आप देख लीजिए कि जब से ये मोदी सरकार 2014 से में आई है, इनका सबसे पहला वार शिक्षा व्यवस्था पर है।
हम्म।
ये तमाम चीज़ों में आप देख लीजिए, किसान जो बिल आया था तीन, वो भी बिना बहस के चोरी छिपे ये पास किए। उसके बाद जब लोगों के सामने आया, इसके विरोध में आंदोलन हुए, तो वो वो अलग सवाल है, वो जो भी है, जो भी चीज़ है वो अलग सवाल है।
लेकिन यहाँ के अभ्यर्थी जो हैं वो तो नाराज हैं नीतीश कुमार, तेजस्वी यादव पे।
लेकिन यहाँ पर जो जिस तरीके का माहौल अभी दिख रहा है, जिस तरीके से Patna University में न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत F Y U P, C B C S जो लागू किया गया है, आप देख लीजिए उस कोर्सेज में जो पुराने जो तीन साल के कोर्स था उसमें पाँच हज़ार मैक्सिमम जाता था, सात हज़ार कोर्स पूरे हो जाते थे, लेकिन अभी वहाँ पे तेईस हज़ार, तीस हज़ार एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा चार्जेस भी लगेंगे।
तेईस हजार लग रहा है एक्स्ट्रा चार्जर लग रहा है। चलिए एक और शख्स यहाँ पे बैठे हुए हैं, एक और एक और शख्स बैठे हुए हैं।
तो।
आप बताइए कि कहाँ से देंगे किसान के बेटे इतना पैसा?
किसान के बेटे ये सरकार न ध्यान देगी कि कैसे व्यवस्था हम लाएं कि किसान के बेटा यहाँ पर पढ़े। जिस तरह से ये लागू कर दिए, किसान के बेटा कैसे पढ़ेंगे?
पढ़ पाएंगे कि नहीं पढ़ पाएंगे?
न, नहीं पढ़ पाएंगे। कैसे संसाधन इतना उपलब्ध।
आप पढ़ पाएंगे कि नहीं पढ़ पाएंगे? आपके मित्र पढ़ पाएंगे कि नहीं?
अभी तो लग रहा है कि नहीं पढ़ पाएंगे।
हाँ।
जैसे नीति सरकार ला रही है उस हिसाब से आने वाली जो भी विद्यार्थी हैं उनको भी दिक्कत होगी यहाँ आने में।
हम्म।
एक तो पहली बार वो आते हैं वहाँ से दूर से आ रहे हैं यहाँ रहने का खर्च है उसके बाद से जो पब्लिक फंडेड जो सरकार के फंडेड जो यूनिवर्सिटी हैं उसमें तो फ्री एजुकेशन होनी चाहिए।
दूर से। हम्म फ्री एजुकेशन होनी चाहिए।
जी।
चलिए आप बताइए, बस आखिरी सवाल आप दोनों से होगा कि Mahagathbandhan की सरकार शिक्षक अभ्यर्थियों को न्याय दिलवा पाएगी कि नहीं?
देखिए, हम लोग हम लोगों की मांग है, छात्र संगठन AISA फर्स्ट दिन इसको लेकर के प्रदर्शन पटना विश्वविद्यालय में किया है।
उम्मीद है कि नहीं? हाँ जी। जी बिल्कुल जी।
सरकार अगर ये डोमिसाइल नीति लागू नहीं करती है तो ये छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ होगा, नाइंसाफी होगी बिहार के शिक्षक अभ्यर्थियों के साथ।
चलिए, Mahagathbandhan की सरकार से उम्मीद है या टूट गई?
उम्मीद करना पड़ेगा।
हाँ।
आप ये भूल रहे हैं कि इसके पिछले विधानसभा के चुनाव में जो लहर था Mahagathbandhan की सरकार में, जो एक बड़ा पार्ट था, जो आज नीतीश कुमार के साथ हैं, राष्ट्रीय फलक पर एक अलग ज़रूरत है, उसके साथ है हम।
हाँ। जी।
लेकिन बिहार में शिक्षक बहाली अभ्यर्थियों के साथ नाइंसाफ़ी AISA नहीं बर्दाश्त करेगा, भाकपा माले बर्दाश्त नहीं करेगा। और सदन में अभी जुलाई में विधानसभा सत्र शुरू होने जा रहा है, ये मुद्दा सबसे प्रमुखता से हमारे द्वारा उठाया भी जाएगा।
चलिए देखिए, पटना यूनिवर्सिटी के छात्र नेता और जितने भी छात्र हैं वो भूख हड़ताल पर बैठ गए हैं, शिक्षक अभ्यर्थियों के साथ हैं और फीस वृद्धि में फीस जो बढ़ाया गया उसके साथ है और भूख हड़ताल कर रहे हैं। दो दिन के लिए भूखे रहेंगे और सारे लोग देख लीजिए किस तरह से बैठे हुए हैं, दो दिन भूखे रहेंगे। AISA के लोग हैं, छात्र नेता मौजूद हैं, छात्र मौजूद हैं, सब लोग मौजूद हैं, भूख हड़ताल कर रहे हैं शिक्षक अभ्यर्थियों के लिए और फीस जो बढ़ाया गया है उसके लिए। तो बस live cities के साथ बने, मैं चैनल को सब्सक्राइब करें, Facebook को लाइक करें। धन्यवाद।